हेलो बच्चों, आज हम बात करेंगे moment of inertia and radius of gyration. ठीक है, देखो जब कोई बॉडी किसी एक्सिस के चारों तरफ रोटेट करती है तो बॉडी और उसके समस्त मॉलिक्यूल्स भी रोटेशन में होते हैं। हमने मान लिया बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, mass M one, M two, M three और उनकी radius सेंटर ऑफ एक्सिस से, एक्सिस ऑफ रोटेशन से R one, R two, R three ये है इसकी। ठीक है, तो इसकी radius होगी। तो moment of inertia क्या होगा? Moment of inertia is the sum of, किसका sum? Sum of product of mass and square distance of each molecule. ठीक है, हर मॉलिक्यूल के मास और डिस्टेंस के स्क्वायर के प्रोडक्ट के सम के बराबर होगा moment of inertia. यानी पहला मॉलिक्यूल एम वन और उसकी डिस्टेंस आर वन, तो M one R one square, दूसरा molecule M two R two square, तीसरा एम थ्री और उसकी डिस्टेंस आर थ्री का स्क्वायर, इस तरह से उनकी प्रोडक्ट और सम के बराबर क्या है मोमेंट ऑफ बॉडी का इनर्शिया। ठीक है, अच्छा ये radius ऑफ gyration क्या होता है, है ना, तो सबसे पहले इसको डिस्कस कर लें और थोड़ा सा। तो M one R one square plus M two R two square plus M three R three square, इस तरह से हर मॉलिक्यूल का मास और radius का स्क्वायर का डिस्टेंस, हर मॉलिक्यूल के मास और स्क्वायर डिस्टेंस का प्रोडक्ट और उसका सम, ये हो गया। तो इसको हम सिग्मा एम आर स्क्वायर का भी मतलब यही है। अब ये ये radius ऑफ gyration क्या है? अब इसी बॉडी में एक ऐसा पॉइंट है जिसकी डिस्टेंस एक्सिस से है और उस डिस्टेंस के स्क्वायर को बॉडी के मास से मल्टीप्लाई कर दें तो ये इसके ही बराबर हो जाएगा आई के, या सिग्मा एम आर स्क्वायर के बराबर हो जाएगा ये। तो वो डिस्टेंस उस फिर अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के radius के स्क्वायर और मास के प्रोडक्ट के सम के, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। केवल एक डिस्टेंस वो radius ऑफ gyration को ढूंढ लो किसी भी बॉडी का के और बॉडी के मास और के स्क्वायर और एम बॉडी के मास के मल्टीप्लाई कर दो, हमें आसानी से रेड moment of inertia मिल जाएगा। अगर हम radius ऑफ gyration को नहीं ढूंढ पाए फिर तो भैया अलग-अलग मास का पार्टिकल लो, उसकी डिस्टेंस लो, डिस्टेंस का स्क्वायर करो, मास में मल्टीप्लाई करो, उस मास का मॉलिक्यूल का moment of inertia find करो, फिर ऐसी दूसरे का करो, तीसरे का करो, चौथे का करो, सारों का करो और फिर जोड़ो। ये तो बहुत लंबा काम हो गया। इससे अच्छा है कि हम एक ऐसा radius ऑफ gyration ढूंढ लें, यानी एक ऐसा पॉइंट जिसकी रोट एक्सिस ऑफ रोटेशन से डिस्टेंस मिल जाए हमें, वो radius ऑफ gyration मिल जाए, है ना, उसके स्क्वायर को मास में मल्टीप्लाई कर दो तो moment of inertia आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, तो ऐसी radius जिसके स्क्वायर को हमने मास से मल्टीप्लाई कर दिया तो moment of inertia के बराबर हो जाए, उसको बोलते हैं radius of gyration. Thank you.